ठंड साइद दिलंप से चल रही है और बहुत दीरी गती से ठंड आ रही है लेकिन राजनीती गर में बड़ी तेजी से बढ़ रही है कल ही चार राज्यों के चुनाव नतीजा आए है बहुत ही उत्सावर्दक प्रणाम है यह उनके लिए उत्सावर्दक है जो देश के सामान ने मानवी के कल्यान के लिए कमिटेड है जो देश के उज्वल भविश्य के लिए समरपित है बिश्य कर सभी समाजों की सभी समूहों की शहर और गाउं की महिलाएं सभी समाज के सभी समूह के गाउं और शायर के युवां हर समूदाय के समाज के किसान और मेरे देश के गरीब ये चार ऐसी महत्वकुन जातियां है जिनका एमपावर्मेंट उनके भविश्य को सुनिशित करने वाली ठोस योजनाएं और लास्ट माइल डिलिवरी इन उसलों को लेकर के जो चलते हैं उन्हें भरपूर समर्थन मिलता है और जब गुड गवर्नन्स होता है पूर्ण तया जन हित के लिए समर्पन होता है तो एंटी इंकंबन्सी ये शब्द इर्रेलेवेंट हो जाता है और हम लगातार ये देख रहे हैं कोई उसको प्रो इंकंबन्सी कहें कोई उसे गुड गवर्नन्स कहें कोई उसे ट्रांसपरंसी कहें कोई उसे राष्ट हित की जन हित की ठोस योजनाएं कहें लेकिन ये लगातार अनुभव आ रहा है और इतने उत्तम जानादेश के बाद आज हम समसद के इस नए मंदीर में मिल रहे हैं इस समसद भवन के नए परिशर का उद्गाटन हुआ तब तो एक छोटा सा सत्र था अई तिहां से एक निर्णे हुआ था लेकिन इस बार लंबे समय तक इस सदन में कारे करने का आउसर मिलेगा नया सदन है छोटी मुटी अभी भी शायद गवस्ताओं में कुछ कमियां महसूस हो सकती है जब लगातार काम चलेगा समसदों और विजिटर्स को भी मिडिया के लोगों को भी ध्यान में आएगा कि इसको जरा अगर ठीक कर लिया जाए तो अच्छा होगा और मुझे विश्वास है कि आदर्णिय उप्राश्पति जी और आदर्णिय स्पीकर महोदय की नेतुत्व में उन चीजों की तरफ पूरी तरह निग्रानी है और आपसे भी मैं कहूंगा कोई चीज ऐसे छोटी मुटी आपके ध्यान में आए तो जरूर आप ध्यान अकरसित करना क्योंकि ये चीजे जब बनती हैं तो आवश्चक्ता के अनुसार बढलाव की भी जरूरत होती है देशने नकारात्मक्ता को नकारा है मैं लगातार सत्र के प्रारम में विपक्ष के साथ क्यों के साथ हमारी हमारा विचर विमर्ष होता है हमारी मेंटिम उसे चर्चा करती है मिलकर के भी सब के सहयोग के लिए हम हमेशा प्रार्षना करते हैं आगरह करते हैं इस बार भी इस प्रकार की सारी प्रक्रियां कर ली गई है और आपके माध्यम से में मैं सारवजिनी कुप से हमेशा हमारे सभी सांसदों से आगर करता हूँ लोक्तंत्र के मंदीर जन आकांग जाओ के लिए विशित भारत की नीवत को अधिक मजबूत बनाने के लिए बहत महत्वपुर मंच है मैं सभी मान्य सांसदों से आगर कर रहा हूँ कि वो जादा से जादा तयारी करके आएं सदन में जो भी फिल रखे जाए उस पर गहन चर्चा हो उत्तम से उत्तम सुझाव आएं और उन सुझावों के द्वारा क्योंकि जब एक सांसद सुझाव देता है तो जमीनी अनुभव का उसमें बहुत उत्तम तत्तो होता है लेकिन अगर चर्चाई नहीं होती है तो देश उससे मिस करता है उन चीजों को और इसलिए मैं फिर से अगर करता है और अगर मैं बरतमान चुनाओं नतीजों के आधार पर कहूँ तो जो विपक्ष में बैटे हुए साती है ये उनके लिए गोल्डन अपरजिनिटी है इस सत्र में पराजय का गुसा निकालने की उज़ना बनाने के बजाएं इस पराजय में से सीख करके पिछले नव साल से चलाई गई नकारतमक्ता की प्रवत्ति को छोड़ करके इस सत्र में अगर सकारतमक्ता के साथ आगे बढ़ेंगे तो देश उनके तरफ देखने का दृष्टिवन बदलेगा उनके लिए नया द्वार खुल सकता है और वो विपश्में है तो भी उनको एक अच्छे अड़वाई दे रहा हूँ कि आईए सकारा तो विशार लेकर के आईए अगर हम दस कदम चलते तो आप बारा कदम करका फैसला लेकर काईए हर किसे का भविश्म जूजवन है निरास होने की ज़रूद नहीं है लेकिन किपा करके बहार के पराइदे का गुशा सदन में मत उतारना हताशा निरास होगी आपके साथियों को आपका दम दिखाने के लिए कुन्दुकुर करना भी पड़ेगा लेकिन कम से कम लोकतंत्र के इस मंदिर को वो मंच मत बनाईए और अभी में मैं कहता हूँ मैं मेरे लंबे अनुवों के आधार पर कहता हूँ कि थोड़ा सा अपना रुख बदलिए विरोग के विले विरोग का तरीका छोड़िए देश इसमें सकारात्मक चीजों का साथ दिए अच्छी उसमें जो कम्या हो उसकी डिबेट कीजिए आप देखिए देश के मन में आज जो ऐसी कुछ बातों पर नफ़त पैदा हो रही है हो सकता है वो मुहमद बदल जाए तो मोका है यह मोका जाने मत दीजिए और इसलिए हर बार मैं करबद प्रार्षना करता रहा हूँ कि सदन मैं सहयोग दीजिए आज मैं राजनितिक जश्रिकोर से भी कहना चाहता हूँ कि आपका भी भला इसम है कि आप देश को सकारत्वक्ता का संदेश के आपकी छबी नफरत की और नकारत्वक्ता की बने वो लोकतंतर के लिए अच्छा नहीं है लोकतंतर में विपक्ष भी इतना ही महत्मपुन है उतना ही मुल्यवान है और उतना ही सामर्तवान भी होना चाहिए और लोकतंतर की भलाई के लिए मैं फिर से एक मार अपनी ये भावना को प्रगट करता हूँ पेंटी फोटी सेवन अब बेश विश्चिद होने के लक्ष में लंबा इंतजार करना नहीं चाहता समाज के हर वर्ग में ये भाव प्रगटा हुआ है कि बस आगे वड़ना है इस भावना को हमारे सभी मानने सांसत समद आदर करते हुए सदन को उस मजबूती से आगे बढ़ाएं यही मेरी उन्ते प्रार्तना है आप सब को भी साथियो मेरी बहुत बहुत सुब कामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद